जी नमस्कार, आप सभी को एक और नई लर्निंग STRATEGY के वीडियो पे स्वागत करते हैं। तो बेसिकली ये जो STRATEGY है वो 10 EMA strategy है, जो कि बड़े यूट्यूबर के द्वारा डेवलप किया गया है। मैं उसको मॉडिफाई कर कर करके आपके पास लाया हूँ एक बेहतर एक्यूरेसी बना कर करके, जिसको ट्रेड करके आप बेहतर इसमें प्रॉफिट बना सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हम लोग चार्ट पे आगे एक समझने की कोशिश करते हैं। तो उससे पहले अगर आप इस वीडियो के माध्यम से पहले माध्यम से तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और कमेंट आप के माध्यम से अपनी सुझाव भी दे सकते हैं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, ताकि मैं आपके लिए और बेहतर से बेहतर STRATEGY लेकर के आ सकता हूं। अगर आप ऑप्शन में ट्रेड करते हैं, फ्यूचर में ट्रेड करते हैं, स्टॉक्स में ट्रेड करते हैं, तो सारी चीज़ों में इस 10 EMA strategy को आप यूज करके एक बेहतर प्रॉफिट बना सकते हैं। सारी चीज़ों को मैं आगे समझाऊंगा कि कैसे यूज करना है। और बात रही रिस्क रिवार्ड की, तो इसमें रिस्क रिवार्ड आपको one is to two, one is to three, one is to four, one is to five, more than कभी कभी वन इज टू टेन का भी इसमें रिस्क रिवार्ड मिल जाता है। तो हम लोग STRATEGY को समझेंगे चार्ट पे। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा शुरू से अंत तक। अगर टाइम नहीं होगा तो आप इसको वॉच लिस्ट में डाल कर करके बाद में देखिएगा, ताकि आपको STRATEGY मिस ना हो। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं और इस STRATEGY को समझने की कोशिश
आप सभी के एक बार लैपटॉप की स्क्रीन पे स्वागत करते हैं। और आज हम लोग ये 10 EMA strategy को समझने की कोशिश करते हैं। उससे पहले हमें यहाँ पे दो SMA को समझना होगा, एक SMA यानी कि सिंपल मूविंग एवरेज को और एक EMA exponential moving average को। तब जाकर करके आप इस STRATEGY को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कि इस सिंपल मूविंग एवरेज क्या होता है। Simple moving average is the price over the specific period, यानी कि अगर हम 10 सिंपल मूविंग एवरेज की बात करें, यहाँ पे अगर 10 हम लोग यहाँ पे 10 सिंपल मूविंग एवरेज की बात करें तो ये हमें 10 दिन का डेटा को हमें यहाँ पे डिराइव कर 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 के देता है। ये सिंपल आपको टेन डीजो, टेन डेज के बैक डेटा को आपको, अ, प्रोवाइड कर करके देता है। एक्सपोनेंशियल एवरेज क्या होता है कि exponential moving average is types of moving average that place a greater weight and significance of the most recent data point. ये होता क्या है कि इससे थोड़ा सा ज़्यादा ये एग्रेसिव होता है। एग्रेसिव मीन्स कि मान लीजिए कि ये आपको ऐसे में एक से लेकर कर करके 10 दिन का डेटा बना कर करके आपको पूरा, अ, प्यूरिफाई कर करके देता है, लेकिन ये क्या करता है, एक से लेकर के 2, आपको 3 और 4 दिनों से लेकर करके 10 दिनों के बीच में जो जो डेटा मतलब एग्रेसिव जहाँ पे बाइंग एंड सेल हुआ है वो सारे डेटा को ये एक्सपेक्ट कर कर करके आपके सामने रख देता है। तो EMA थोड़ा सा एग्रेसिव होता है और SMA थोड़ा सा सिंपल होता है। इसमें आपको सिंपल सी भाषा में हम लोग समझेंगे कि जब SMA use करते हैं तो हमें इसमें एंट्री लेट मिलता है, लेकिन इसमें हमें मल्टीपल एंट्री मिलता है, जिससे हम एक बेहतर प्रॉफिट बना सकते हैं। ये हो गया आपका SMA और EMA में डिफरेंस। अब हम लोग इसकी स्ट्रेटजीज को, रूल्स की समझने की कोशिश करते हैं कि इसको हम लोग कैसे यूज करेंगे।
तो आप इसको ट्रेड सेगमेंट में, यानी कि आप इस Strategy को ऑप्शंस बाइंग में भी यूज कर सकते हैं। अगर आप ऑप्शन में ट्रेड करते हैं या सेलिंग में तो आप ऑप्शंस में भी यूज कर सकते हैं, फ्यूचर में भी यूज कर सकते हैं, आप इसको स्टॉक्स में भी यूज कर सकते हैं। ट्रेडिंग फॉर्म में आप इसको intraday, positional trade, swing trade और लॉन्ग टर्म में भी आप इसको यूज कर सकते हैं, डिपेंड ऑन टाइम फ्रेम। तो हम लोग अगर intraday के लिए यहाँ पे बात करते हैं तो intraday हम लोग क्या करते हैं कि intraday में हम लोग इसको पाँच मिनट और फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे हम लोग इसको यूज करेंगे एक बेहतर रिजल्ट के लिए। और इसमें रिस्क एंड रिवार्ड की बात करें तो हमें मिनिमम आपको one is to two, one is to three, one is to four, one is to five, one is to six, कभी कभी आपको इसमें वन इस टू टेन का भी रिस्क रिवार्ड मिल जाता है। तो मिनिमम हमें वन इस टू टू को लेके ही चलना है। और ऐसा नहीं कि इसमें स्टॉप लॉस हिट नहीं होते हैं, स्टॉप लॉस भी हिट होंगे, लेकिन जब आपको ये ट्रेड मिलेंगे तो आप बिलीव मानिए आपकी जो रिस्क एंड रिवार्ड होगा वो बहुत आपके फेवरेबल में होगा। तो इस Strategy को हम लोग चलिए अब यहाँ पे चार्ट पे समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे ये यूज होता है। तो सिंपल से हम लोग यहाँ पे एक सपोज that मान लीजिए कि ये टेन मूविंग एवरेज है और यहाँ पे एक प्राइस अपसाइड की रैली कंटिन्यू कर रहा है और यहाँ पे आपको इस तरीका के कैंडल बन रहे हैं, यानी कि जब भी मूविंग एवरेज से ऊपर ग्रीन कैंडल बनेंगे और उसके बाद यहाँ पे सपोज that आपको रेड कैंडल बने और रेड कैंडल का लो इसमें टच नहीं होना चाहिए, आपको ग्रीन कैंडल का भी लो टच नहीं होना चाहिए और रेड कैंडल का भी लो इसमें टच नहीं होना चाहिए। और उसके बाद जैसे ही रेड कैंडल की हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट होता है तो हम लोग इस हाई पे के ब्रेकआउट पे ट्रेड लेंगे और इसके नीचे का स्टॉप लॉस प्लॉट करेंगे और हम लोग अपने टारगेट के लिए वेट करेंगे, जो कि इसमें बहुत ज़बरदस्त आपको टारगेट मिलता है। ठीक उसी प्रकार जब मार्केट गिरते हुए आएगा तो गिरते हुए आएगा तो इसके नीचे ही रेड कैंडल फॉर्मेशन होना चाहिए और रेड कैंडल जो होना चाहिए वो आपको 10 EMA से टच नहीं होना चाहिए। और जैसे ही एक यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनता है जिसका लो 10 EMA से टच नहीं होता है और इसकी लो को ब्रेक होता है और जैसे ही रेड कैंडल बनाते हैं तो हम लोग यहाँ पे एंट्री लेंगे और इसके ऊपर का हम लोग एसएल रखेंगे और अपने टारगेट के लिए वेट करेंगे। ये Strategy का रूल है। अब चलिए हम लोग लाइव आज के मार्केट में, एक्सपायरी के मार्केट में इसको समझने की कोशिश करते हैं कि ये हुआ कि नहीं। यहाँ पे आप देखेंगे कि ट्रेडिंग व्यू का प्लेटफॉर्म है। आप जिस प्लेटफॉर्म पे ट्रेड करते हैं उसके इंडिकेटर सेक्शन में आपको जाना होगा और इंडिकेटर सेक्शन में जाने के बाद आपको जस्ट यहाँ पे EMA टाइप करना होगा।
E M A just आपको टाइप करना होगा। उसके बाद आपको आ जाएगा। मैं ये आपको ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म, ट्रेडिंग व्यू के प्लेटफॉर्म पे आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो आपको मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल को आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको चार्ट पे ये प्लॉट हो जाएगा। प्लॉट होने के बाद आपको इसको जस्ट एक सेटिंग करना होगा, जो कि माइनर सा सेटिंग होता है। जो इनपुट्स होते हैं ये 9 होते हैं, इसको बस आपको 10 इनपुट्स कर लेना है और इसको स्टाइल्स बाकी सब सारी चीज़ों को ऐसे ही रहने देना। उसके बाद आपको टाइम फ्रेम को आप 5 मिनट या 15 मिनट जिस पे आप परफेक्टेबल आपको जो अच्छा लगता है आप उस पर इसको सेट कर सकते हैं। हालांकि 5 मिनट पे आपको मल्टीपल ट्रेड मिलेंगे और जल्दी एंट्री और जल्दी एग्जिट भी मिलता है। 15 मिनट में आपको लेट से एंट्री मिलेगा तो प्रॉफिट भी बड़ा मिलेगा। तो हम लोग यहाँ पे 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे समझने की कोशिश करते हैं। तो ये आपको जो ब्लू कलर का लाइन दिख रहा होगा ये आप, तो ये आपका ये 10 EMA है। और हमें एंट्री कैसे लेना है तो वहाँ पे ये समझने की कोशिश करेंगे कि हमें एंट्री कहाँ पे लेना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एंट्री हमें कहाँ मिला है। तो एंट्री हमें देखेंगे कि इस कैंडल पे कि देखेंगे कि एक ग्रीन कैंडल बना और ग्रीन कैंडल के बाद यहाँ पे एक रेड कैंडल बना और रेड कैंडल का जैसे ही हाई ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ से एक वन वे आपको अप साइड की रैली किया और इसके नीचे का हम लोग एसएल प्लॉट कर देंगे। तो ये हमारा एंट्री बना। तो यहाँ पे हमें वन इस टू टू का ईजिली टारगेट मिल गया। अब आज के मार्केट में मैं आपको अप टू डेट कर करके बता रहा हूँ। तो फिर यहाँ से आप देखेंगे कि यहाँ से ट्रेंड चेंज हुआ। ये समझ लीजिए कि इसके ऊपर जब मार्केट मूविंग एवरेज के ऊपर आपका कैंडल फॉर्मेशन हो रहा है तो हमें ये मान के चलना है कि मार्केट अभी बुलिश है। और जैसे ही इस EMA के नीचे कैंडल फॉर्मेशन होना लगे तो हमको ये समझ जाना है कि मार्केट का ट्रेंड अब चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि मार्केट का जो यहाँ पे ये वाला ग्रीन कैंडल है, यहाँ पे इसको टच नहीं किया है, लेकिन इसकी जैसे ही लो को ब्रेक होता है तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसके ऊपर एसएल प्लॉट कर कर करके यहाँ से आप देखिए वन इस टू टेन का भी प्रॉफिट आपको इजली मिल चुका है। मैं आपको यहाँ पे प्राइस मेजर करके आपको बताता हूँ कि ये कैसे काम करता है। ये तबाही STRATEGY है, तबाही it means कि आपकी सारी लॉस को रिकवर कर देगा, लेकिन सिर्फ आपको इसको वेट करना है। आप देखेंगे तो यहाँ पे रिस्क कितना है, 67 पॉइंट का, आपका प्रॉफिट कितना होता है 465 पॉइंट का, वन इस टू सेवन परसेंट का। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त STRATEGY है, आप इसको बैक टेस्टिंग करिए। ऐसा नहीं है कि इसमें स्टॉप लॉस भी नहीं हिट होते हैं, स्टॉप लॉस हिट होंगे, लेकिन जब आपको फेवरेबल ट्रेड और अगर आप अपनी अनुभव के अकॉर्डिंग इस पर ट्रेड करेंगे तो ये बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट देगा। तो STRATEGY बहुत सिंपल है, आप इसको यूज कीजिए। नहीं समझ में आएगा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको WhatsApp नंबर होगा, वहां से जाकर करके आप मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको इसको बेहतर तरीके से गाइड करने की कोशिश करूंगा। कमेंट कर कर करके पूछे, मैं कमेंट में भी अपनी सुझाव को ज़रूर व्यक्त करने की कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।